तो यह question है, this is 4.30 एक aeroplane horizontally fly कर रहा है, aeroplane is flying horizontally, what is its speed? 720 km per hour, velocity of aeroplane and it is going in horizontal direction it just, it passed over a gun, इसके नीचे ground पर यहां पर एक gun है और यह ठीक इसके उपर से जाता है उस समय यह gun इसको देखती है और fire करती है operator इसको देखके fire करता है और यह जो fire करता है यह उपर जाएगा उसका firing, उस firing की speed क्या है? 660 km per second कितना वो hit कर सकता है? velocity of the bullet and velocity of the... क्या देखने आपने cannon? shell velocity of the shell this is 600 km per second अब यह देखिए यहां से जब यह इसको इधर देखता है vertical gear अगर यह इधर ही fire करेगा तो क्या यह इसको hit कर पाएगा? answer is no क्योंकि इसको यहां तक पॉंस्ते-पॉंस्ते कितनी height है? 1.5 km 1.5 km 1.5 km that is 1500 m 1500 m उपर जाने में इसको 2.5 seconds अगता है अगर यह सीधा ऐसा fire करता है उस 2.5 seconds ते यह तो काफी आगे चला जाएगा इसको आप convert करिए meter per second ने so this will come to 200 meter per second तो यह तो काफी आगे चला जाएगा और यह उसको hit नहीं कर पाएगा इसलिए method क्या बना? कि जितनी देर में यह उपर इसके पास पहुचेगा इसको aim करना चाहिए इसको निशाना करना चाहिए इस height का यह जब यहाना से throw करेगा तो ऐसा C हा fire नहीं करेगा यह ऐसा data fire करेगा और यह इस यह projectile बनाएगा that projectile will be like this यह इसका projectile बना इस projectile ने vertical के साथ उसने एक particular angle लिया यह angle theta इस theta angle से इसने throw किया यह ऐसा projectile बना लेकिन इस theta की choice उसने इस तरह से की कि जब यह 1.5 km हाइट पर पहुंचता है इस जगह पर उस समय अरोटेम भी यहां उना चाहिए अगर इस theta को यह ज्यादा लेनेगा तो यह ऐसा जाएगा गम लेनेगा तो ऐसा जाएगा तो यहां पर एक time इसका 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 ऐसा तो उसने एक ऐसा particular angle दिया कि जब यह यहां पर पहुंचेगा उस समय पर पहुंचेगा और यह उसको हिट करना है ठीक है यह story है तो पहली चीज़ हमको यह समझ में आनी चाहिए कि जब इसको हिट करना है तो हमें यह consider करना है कि यह country इसकी horizontal भी जा रहा है कुछ दूर आगे चला जाएगा so it has to make certain angle उस angle से यह भी आगे जाए ताकि इसको यहां पहुंचने में जिद्धी देर लगी है और यह इसको रिट करता है दूसरा यह वाला इसके project type के रास्ते में कहीं पर आएगा ठीक है अब हमसे क्या पुछा गया है पहरी चीज़ question बरी लाइज देखिये from the vertical at what angle हमें क्या बताना है angle यह vertical से बनने वाला वह वाला angle बताना है जिसकर यह अपनी गर्म रखे हिंट करेगा शेल को फायर करेगा यह थीटा की value नों को दिकाने को तो थीटा की value कैसे दिकाने को थीटा किस किस equation में आएगा यह सुचना है तो इसका सुचने का दरीका आप equation को से बनाना चाहिंगे जिसमें थीटा इन ओर vertical velocity अगर इसकी velocity यहाँ पर इस direction में u है तो बताएए vertical velocity कितनी होगी यू साइन थीटा या यू कॉस थीटा यू कॉस थीटा यू कॉस थीटा क्योंकि थीटा के साथ बढ़ने वाला component मेंशा कॉस होता है इसका यू कॉस थीटा इसका यू परपेंडिकुलर component है यह हमेशा यू साइन थीटा परपेंडिकुलर साइन रहता है तो यह यू साइन थीटा बना ओके यह हमको यू ही value मारता है यू is velocity of the shell which is 600 ओके तो 600 कॉस थीटा इदर 600 साइन थीटा इदर vertical horizontal अब थीटा आप किससे निकालना चाहेंगे बताईए इसके motion में और इसके motion में क्या चीज़ कॉमन है height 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 arrow plane में कोई height travel नहीं की है जो यहां पर था वो यहां पर था height load नहीं की उतनी है height time देखिये इसने इसको देखा देखते ही तोनों का action शुरू हो गया action start इसका action क्या है horizontal जाना इसका action क्या है shell को इधर जाना तो shell का action और airoplane का action यहां सी दोनों उसका starting time एक यहां पर जाकर airoplane को shell लेद गिट किया तो दोनों का यह वाला time भी यहां पहुचने का time भी एक अगर दोनों का यह time आइक है तो यह इसका travel का time और इसका travel का time दोनों के travel की time कैसे है यह एकवर तो ये जितनी देर तक इदर ट्रेवल करता है, ये उतनी देर तक इदर ट्रेवल करता है, जब ये पार्टिकल यहां पहुचता है, अब सबसे इपॉर्टेट जिस, जब यह यहां पहुचता है, तो इसने वरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना ट्रेवल कर लिया है, तो अंसर है यह इसके horizontal distance travel कर लिया है vertical distance कितना travel कर लिया है तो यह इसने vertical distance travel कर लिया है तभी तो यहां पुंचा यहां मौुचने का मतलब two dimensions में क्या है कि यह body यहां महुची x में भी आगे बढ़ गई और y में भी बढ़ गई x direction में कितना आगे बढ़ी इतना that is इक्वल किया लगा फिर से टी टाइम में एरोगें का रिस्प्लेस्मेंट यहां से यहां हुआ, इसी टाइम में यह शेल का रिस्प्लेस्मेंट यहां से यहां तक हुआ, यहां से यहां तक हुआ, तो यह दोनों का रिस्प्लेस्मेंट कैसे हैं, इक्वल, दोनों का रिस्प् हाँ, इक्वल आपको इसलिए नहीं लगता क्योंकि आप इस लाइप को देख रहे हो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि इसकी जो पोजीशन थी एक्स ये ये वाजी थी जिसका नाम है एक्स इस इक्वल टू जीडो टी टाइप के बाद इसकी ये पोजीशन है इसका एक्स इस इक्वल टू कितना ये वाजी लेंड ये वाजी लेंड समझाया है तो ये एक्स डिरेक्शन में कितनी दूर गया है ये मना दिस्टेंस ये मालो एक्स इस्टेंस है तो ये कितनी दूर गया X, arrow plane कितनी दूर गया है, X, तो दोनों का displacement कैसा है, same, ये बाद सबको समझाएं, आपको, right, दोनों को time भी कैसा रगा, same, अगर displacement दोनों का same है, X direction में, time दोनों का same है, तो दोनों की velocity भी कैसी हो, same, क्योंकि displacement अपन time भी क्या होता है, velocity, तो दोनों का displacement same, दोनों का time same, इसलिए दोनों की horizontal velocity कैसी होगी, same, ठीक है, तो same मतला equal, क्या जीज़, horizontal velocity of shell is equal to horizontal velocity of aeroplane, यह हमको दी गही है, कितनी, 200, horizontal velocity of shell, 600, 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 so this is 600 sin theta, लिचे, थीटा है, बस, आपको खनी एफ माइं निकनी है, this, तो sin theta कितना हुआ, 1 by 3, 1 by 3, यहाँ, sin theta कितना है, अब theta is equal to sin inverse, 1 by 3, अगर चार्ट से देखें में, कि 1 by 3 किसकी sin होती है, यह इस 90.80, यह जो भी आएगा, 90.5, 90.80, that is the answer, ठीक है, so this is theta, इस theta पर जब यह इसको रिट करेगा, तो internet का time और aeroplane का time, दोनों कैसे रहेंगे, same, same time पे same displacement को बढ़े, क्योंकि दोनों के horizontal velocity हमने बराबर कर दी, दोनों के horizontal velocity बराबर कर दी, अब क्या हो रहा है, दोनों की horizontal velocity यह सा बराबर है, इसलिए यह एक aeroplane उपर और शेल नीचे यह दोनों ऐसे चलेगे, एक साथ, अब यह बारा तो शेल है, इसको हमने उपर भी टेस दिया है, लेकिन horizontal इसके बराबर, यह हमेशा इसके नीचे रहता है, साथ में ऐसा उपर होते जाने, और इक जगा जा की यह इसको hit करते है, समझ में आरी बाद, इसलिए में अब्जेक्ट कैसे चलते हैं, एक horizontal velocity होती है और एक particular, यह इसकी particular, तो यह हमारा first answer आंसर आ गया, अब second answer हो क्या चाहिए, minimum height for this aeroplane, so that, this shell cannot hit it, अचा, अगर यह shell इसको hit करना चाहता है, तो इसने यह angle बनाया, और यह गोला चलागी, यह shell आकर इसको hit करेगा, यह ellictile बनेगा, अगर यह aeroplane का pilot, अपने plane को इस side पर ले जाए, यह angle, तो फिर यह को कभी भी मार नहीं सकता, तो यह वारा distance, यह वारा distance, इस distance को अपनो projectile motion में क्या कहते है, high maximum, high maximum, और इसकी value आपको मार नहीं, u square upon g, correct, कितनी बनी है, u square upon g, high max is equal to u square upon g, upon g, side q, देखे, आपने projectile के जितने formulae बड़े हैं, सब में u है, सब में theta है, और सब में g, u sin theta और g, सब में, इसलिए आपको जबर दस confusion होता है, कि कहाँ sin theta है, कहाँ sin square theta है, कहाँ sin 2 theta है, इसलिए आपको बहुत exactly याद करना पड़ेगा, sin 2 theta वाला formula सिर्फ range का है, right, तो इसलिए कॉपि खोल के जिछले परने पे देखिए, कि height maximum का क्या formula है, वही formula है, कहीं बें denominator के g है, और कणी 2g है, इसलिए गर्बट नहीं होनी चाहिए, पत्का याद 20g से, maximum height, कितना, u square upon 2g, इसलिए मैंने बोला, बहुत सारे चीज़ों का confusion है, कहीं 2 है, कहीं नहीं है, कहीं side का square है, कहीं नहीं है, कहीं theta है, कहीं 2 theta है, लेगिं quantity तो 3u theta और g, यहीं हूंते रहते, इसलिए सबको अच्छे से याद करें, okay, u square upon 2g into, sine verticalize it, okay, this is maximum height, अब यह maximum height अगर हमको निकालनी है, projectile की, तो यहां बाद अग्लाई करिए, projectile, इसका u कितना लेना है हमने, u, sine theta कितना है, 1 by 2, sine theta, 1 by 3, 1 by 3, तो u into sine theta, और इसका जाट अगर देना है, square, to be divided by, square theta, yeah, square theta, okay, अब इसको बनाते है, so this will be 200, 5, right, sigma, u square, sine square, yeah, ये फॉर्ग अगरे, ये फॉर्गणा टरेक्ट है, ये फॉर्गणा देना है, हूं फॉर्मुला गलत है कैसे गलत है H-Maximum है ना शर हां को आप H-Maximum का फॉर्मुला पता ही है युस्परमाट के लिए नहीं आपको परस लिखा हुआ नहीं और आपको याद मी लेगे तो दोनु चीज नहीं है तो कैसे बोलोगे anyway, सुनिये हमारा formula ये वाला बिल्कुल ठीक है लेकिं हमारा ठीटा ठीक नहीं हमने जब ये formula बनाया था तो ठीटा कहां था नीचे क्यों पर ये ये अगर ठीटा होगा तो ये क्या साइट ठीटा पर यहां पर ये ठीटा नहीं है ये क्या है ठीटा उपर वाला ये ठीटा नहीं है तो यहां पर ये एंगल हम पूछाएं और इस एंगल की वैल्यू अभी कितनी है 90 माइनस ठीटा इसलिए हमारी इस formula में क्या आएगा 90 माइनस ठीटा ये formula में हाइट मैक्सिमम में जो ठीटा लिया जाता है वो ठीटा होरिजॉंटल के साथ बनने वाला इंगल है horizontal के साथ बनने वाला है वो बात की बात है फिलहां ये बात आपको समझ में आए कि एंगल कौन सा लेना है जो horizontal के साथ बनता है और यहां horizontal के साथ क्या बना 90 minus theta इसलिए हम इसको क्या लेंगे 90 minus theta समझ आ रहा है आपको तो जब हमने formula बनाया था इसलिए यहां पर हम करेक्ट करेंगे इसलिए u square sin 90 minus theta पूरे का point square इस इसलिए इसलिए बाइट बाइ 2 अब इसको रखना शूरू करते हैं तो u की value हम को मालूं है u is equal to 600 2g भी हमको मालूं है 2 input 10 यह हमको नहीं मालूं sin 90 minus theta इसका square हमको चाहिए यह कहां से लाइगे sin 90 minus theta क्या होता है cos theta cos theta हम भूं किसकी value मालूं पर हम sin theta अगर यह sin theta है तो बताएं यह cos theta की value क्या हो and root 7 upon 3 root 7 upon 3 root 7 upon 3 root 7 upon 3 इपन जल्दी बग करो 2 root 2 upon 3 2 root 2 upon 3 very good that is root 8 upon 3 okay sin theta 1 upon 3 है to cos theta है कैसे लिकाला हमें यह थीटा है अगर यह 1 upon 3 है यह कितना है 1 और यह कितना है 3 अगर यह 1 है यह 3 है तो यह कितना हुआ 3 square minus 1 square कितना हुआ 8 तो बटाईगे इसका sin कितना हुआ sin perpendicular upon hypotaneous that is root 8 upon 3 तो यह इसकी वैल्यू आगे cos theta that is sin 90 minus theta तो इसकी वैल्यू आपक इतने रखना पादे है root 8 upon 3 3 इसका square yes sir root 8 upon 2 लीक सकते है 2 square 2 कर जाए ताँ very good अभी 2 लीक कर लेगा क्योंकि अभी यह bracket के अंदर है और square ठीक है अभी आप लीकर्स तो अब इसको square करिए यह कितना हो जाएगा 600 into root 8 into root 8 8 divided by 3 into 3 9 अभी इसका है 2 into root 10 600 का square 600 का square कितना हो गाएगा अभी 6 1,2,3,4 1,2,3,4 6 इसका 36 यह आगा है अभ इसमें कैंसलेशन कर देते हैं तो कैंसलेशन करने से यह 4 4 4 4 8,0 यह 1,1,1 अभ उपर इसमें आया, 4 फोजा, 16 1,2,3 6 5 6 6 16 किलो मिटर इसका यह मतलब है कि अगर आरो ट्रेइन 16 किलो मिटर की हाइट पर फ्लाई करेगा तो यह वाजी गन उसको कभी भी ही ने प्ले कर सकते क्योंकि इस गन से मैक्सिमम कितनी हाइट जा रही है यह यह हाइट जा रही है 16 किलो मिटर तो जब यह यहाँ पर है यह देजिए जब शेल यहाँ है तो अरो प्लेइन यहाँ है जब शेल यहां है तो अरोप्लेन यहां है, जब शेल यहां है तो अरोप्लेन यहां है, जब शेल यहां है तो अरोप्लेन यहां है, क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि इसकी होरिजोल्टल स्प्रीड और इसकी होरिजोल्टल स्प्रीड दोलू बराबर है, इसलिए दोलू बराब इसलिए ये इसकी तरफ जा रहा है, जा रहा है, कहा तक जाएगा? 16, उसके बाद ये इर्मर्शन हो जाएगा, अगर एरो प्रेम 16 से भी उचा है, तो क्या होगा? ये उसको हेट नहीं कर सकेगा, तो अगर पाइलेट को सेफ़ली जाना है, तो कितनी हाइप ने के जाएगा? 16 16 किलो मीटर से उपर जाएगा है, ठीक है? ओके, ये स्ट्रेटेजी है, हमको पता रहता है, कि हमने जिस एर्मर्शन में जाना है, उस एर्मर्शन में कौन सी गंस लगी है, ये सब देशों को दुतरे देशों का पता रहता है, तो उनको जब पता रहता है कि वहां ऐसी गंज लगी में बॉर्णर के पास तो वो अपने एरोप्रेंट वाले पाइलेट को बताते हैं, इसका रेच कलपूरेट किया जाता है, हाइड तेलूरेट की जाती है और उनको बुला जाता है कि एरोप्लेट इसके ऊपर रखते हैं और उसके बाद, स्ट्रेटेजी की बात है, एक चीज होती है, राडार, राडार आपने करा है, तो राडार जब ऐसे चलते हैं, इस हाइट को वो देखते हैं, इस हाइट के नीचे, अगर कोई ऐरोप्लेट है, तो उदर हुद की वेज आती जाती नहीं, तो उसको वो डिटे नहीं कर सकता, अब देखिये 16 किलोवीटर के ऊपर गर गर डिट नहीं कर सकती, एक किलोवीटर के नीचे राडार देख नहीं सकता, तो पैलेट क्या करेँगे, पहले जब जाएगे, तो कितनी हाइट ने की जाएगे 16, जैसे उटा टागिट नस्दीक आता है ये ऐसे जाएंगे और कितना नीचे चले जाएंगे लेस्टन वान अब क्या होगा अगर रडार उपको देख नहीं सकता है तो जो ये गंस है ये गंद उपर निशाना ही नहीं लगा सब्के दिखी नहीं रहा है समझते आया है ये स्ट्रेटेजी है लेकिन हर जगा पर फिजिक्स यूप ये सारी कल्कुलेशन एक कंप्टिर में फीट की जाती है और ये कुछ बहुत बड़ी कल्कुलेशन नहीं है जब हम थीचा लिकालने चाहते हैं तो आप देख रहे हैं थीचा के फॉर्पोले से क्या र compart systems देख रहा हैं और इसकी speed हम पुमाः उन रवर्टिकल några है with ऐसंद मेल-टिटर और अशुष र्वॉम करते है तो इसका टाइम है क्लोत दूसरे पोल को जब अप्राएम करता है तो इसका time कितना है? 3 second. तो मां दो एक pole यहाँ पर है. तो जब यहाँ से यहाँ पहुंचता है, कितना time बीच चुका है? 1 second. फिर जब यह इसके बराबर उपरण pole यहाँ है, इसको जब एकॉरस करके जाता है, तो time कितना बीच चुका है? 3 seconds. 3 seconds और फिल ये नीचे गिर जाता है हमारे पास given quantities किया है कि इसको जब हमने throw किया the initial velocity is u this angle is theta and the acceleration is acting downward that is g और ये ऐसे गया यहां पर time है 1 second और यहां पर time है 3 second this is the given setup निकालना क्या है maximum height attended by the maximum height attended by this projectile यह वाली height हम तो चाहिए h max यह जो maximum height है this is our question अब maximum height कैसे निकालना तो हम तो रख अपने formula पर जाते है हमको maximum height का formula माने है और वो formula हमको यह वाले एंडर alpha के respect में माने है क्या formula बता हिए height maximum u square sin square upon 2 u square sin square alpha upon 2 यह यह वाल्फा लेगे क्योंकि एंडर जो horizontal के साथ बता है यह तो यह हमारा formula बना किसका maximum height है यह हमें चाहिए इसमें हमारे पास क्या-क्या information है और क्या-क्या नहीं है यह तो हमको दिया है alpha 90-theta okay u हमको u square पूची हमसे value पूची जा रही है कि height की value बता ही तो इतनी सारी चीजें की value अगर हमारे पास होगी जबकि हमारे पास सिर्फ किसकी value है 9.8 इन दोरों की value नहीं है इसके बते हमको किसकी value दी जा रही है time एसा इतिजाम करना है कि time को involve करें और ये वारी चीजे ये वारी चीजे eliminate होज़ें कैसे कर सकते हैं s is equal to u t plus हमारे पास हमको एक और चीज़ दोरों की height कैसी same h is the best दोरों की height h h same यहां से यहां तक जलें पहुसता है यह वारी height इसने h कवर की है किस velocity से तो answer है vertical velocity से यह height vertical velocity से और vertical velocity अगर यह u है तो यह वारी vertical velocity कितनी होगी u cos theta u cos theta से इसमें उपर जाना है तो बताइए h height आने में कितना time लगेगा कैसे निकाते h का s का एक ऐसा formula बताइए जो time के basis वर time का function हो s is equal to ut plus s इस पर time के तो यह formula होने लिखा s is this is what required इसको हमने दिमाग में रख लिया यह हमको ultimately चाहिए अचा अब इसके लिए हम लेते है s is equal to we know s is equal to ut plus half 80 square पहले पोल के लिए हमने लिया h उसकी value इतनी आएगी बताओ u, u क्या लिखना हमने u cos theta u cos theta into t 1 plus minus half half g g को last में हम 9.8 रखेंगे और ही g रखेंगे minus half g or 1 ka square 1 yeah, yeah, h h अब अब ये वना है h लिखना है 3 h is equal to फिर से u 3 minus half g 9 9 फिर से है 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 लेकिं ये दोनों हाइट ऐसी है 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 इस ये इन दोनों पहाँ एक्वल लिख देते हैं इससे आप u cos theta की value निखाती जाए और cos theta किसके बराबर रहे cos theta इन दो sin alpha ये समझाया है तो आप value इसकी निका लोगे u cos theta याने u sin alpha की value निका लोगे और हमकुछ चहीए u sin alpha पूरा का पूरा हमकुछ चाहिए ये g की value आप तो बालू है और हमकुछ क्या चहीए u sin alpha u sin alpha नहीं करते है u cos theta क्या होता है u sin alpha क्योंकि cos theta is equal to sin 90 minus theta 90 minus theta कितना alpha so this we can write as u sin alpha ये इदर देश दीचे तो ये कितना हो जाएगा qg u sin alpha इसको इदर ले आए 9 upon 2 minus ये transpose समझ में आगया तो अब इसकी value निका u sin alpha is equal to this is how much 8 by 2 8 by 2 8 by 2 is 4 2g y for 2 4 4 और इकर गया 2g ये किसकी value आगे u sin alpha 2g यहां रखे पे 2g h max 2g है i max ये हुआ 2g का divided by 2g 9.8 2g ये हुआ तरीका समझा है तरीका समझा है जब करेगा तो वो क्या बन जाता है project time ये project time यहां से ऐसे गिरेगा ये वाना distance horizontal distance कितना है it is given to us 10 meter और इस दोनों की height में कितना difference है 9 meter और ये आगी यहां से ऐसा गिरा ये तो आपको ये बताना है whether he will land on this building या वो नीचे किर जाएगा ठीक है ये आपको निकालना है तो कैसे निकालते हैं पहले आपने एक range वाला प्रणा था तो हम क्या करते हैं हमको range निकालना है range निकालना है हमको क्या पता है इसकी velocity u है और इसके पास सबसे बड़ी चीज time time किससे decide होता है कुनसी velocity से horizontal की vertical vertical time of flight देखिए vertical से यह vertical जगा कितनी है इसके पास 9 meter एक आदवी 9 meter नीचे गिरेगा कुछ time लगेगा अगर उसको हम बोलेंगे 18 meter नीचे गिरना है तो time कम लगेगा कि ज्यादा ज्यादा लगेगा 23 meter गिरना है तो time और ज्यादा यानि जितना उसको नीचे गिरना है उतना उसके पास time available है क्या करनेगा वो उस time तो answer है कि जो उसकी 9 meter speed थी यह यह speed तो हमेशा maintain रहती है क्योंकि horizontal speed है उतनी देर तर जितना time available है उतनी देर तर वो सामने तो जाता ही रहता क्या speed से 9 meter अगर हमने इसको 1 second time दिया तो यह यहां आ गया अगर हमने इसको 4 second time दिया तो यह यहां आया फिर यहां गया फिर यहां गया फिर यहां इतना दूर चला गया क्योंकि 4 second time दिया क्यों 4 second time दिया क्योंकि height इतनी ज्यादा थी कि उसको गिरने में 4 seconds लग तो time किससे decide होता है कि हम कितनी height देते हैं गिरने के लिए यहां कितनी दी 9m तो आप क्या दिका लेंगे कि 9m गिरने में कितना time उस time पे कितना आगे बढ़ जाएगा वो किससे दिका लोगे अगर आप पैटोगरस लगाना चाहते हैं तो हम mathematics का पैटोगरस बिजिक्स में लगाते हैं जगा जगा लेकिन हमने एक बड़ा fundamental रूप पढ़ा है vectors का कि जब आपने vectors को add करना है minus करना है तो basic condition क्या है what is the fundamental condition मैंने आपको बोला था बार बार ये चीज आएगी अभी आगी no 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 basic condition vectors को add करने की क्या हुथी है that their nature should be same 9 meter क्या चीज है length displacement 10 meter क्या है displacement 9 meter क्या है velocity उस velocity को आप इससे नहीं जोग सरकें ठीक है तो अगर आपके ऐसे पाइटोगरस से striker को पुरा करेंगे तो उससे क्या मिलने वाना है total height total height total height slope slope तो slope से क्या है तो उससे सब्सक्र जब करेंगे तो यह नहीं नहीं जब नहीं करेगा वो हमाब जब करेगे तो यह नहीं नहीं बच्चो वाले method छोड़िए अपना तरीका रदाईए जो तरीका मैंने बताईगा कि उसको 9 meter नीचे गिरने में कितना time लगेगा this is step number one और step number two क्या है उतने time में कितना horizontal distance वो पार्क करेंगे दोनों चीजे निका लिए पहरे time लिए 9 meter नीचे गिरने का time के लिए क्या formula यूज करोगो root two h upon g root two h upon g this is the result हमारा उतना क्या formula s is equal to root plus half it is square जिसमे u क्या लेना है 0, so ut भी क्या हो गया 0, so क्या बचा half u t square half g t square ठीक है यह time से related तो इससे हम type की value निकाल सकते तो time की value निकालिए कितनी है इसके 3 root 10 अच्चन आए time की value आप निकाल के सब देख लीजे time की value इस तरह से निकालती है h is equal to ut half a t square यह h हमने कितना लेना है 9 नीचे की तरह u 0 half into g की value 10 और t square तो यह हूगया 5 तो यह हूगया 5 तो यह हूगया 5 तो यह हाइट इतनी है 9 vertical 10 क्या है और इस उत्रस रेकर तो यह हमारा तरीका है time का मेरीका यह time निकला वो यह पश्चन मत किया करीए 9.8 लेनों के तो कितना बढ़ पड़ जाएगा कब? 3.57 तो यह सर्थ तो यह कितना बढ़ जाएगा? 18 upon 9.8 18 upon 9.8 is equal to T square so T T value? 90 upon 98 90 upon 49 49 49 49 90 upon 48 what time? 90 upon 49 3 to 10 3 to 10 3 to 10 3 to 10 upon 7 this is correct this is correct this is correct लेकिन इससे conclusion पे पहुंचना आपके लिए मुश्किल है पर technically यह correct this way तो यह formula आपके उसे लिया है then it's done yes sir good okay यह अवियर्टी की value अब हमको क्या निकालना है? horizontal distance horizontal पे इसकी velocity कितनी है? 9 meter 9 meter per second horizontal distance horizontal distance horizontal distance 3 root 10 upon 7 into 9 यह कैसे है time multiplied by speed 9 this is equal 27 upon this is 27 root 10 upon 7 3 अवे कितना हुता है इसको इसको दिए 12 आगी जुभष आगी ऩुभष 27 आगी is 21 25 25 25 25 25 25 25 25 टीक है, निकालें इससे निकालें, इस बेटर, रूट 10 की वैल्यू अब पुमारों के, कितनी, 3.15, 3.15, okay, रूट 10 की वैल्यू, 3.15 ने लिचे, फिर देखें कितना है, इसमें देखें, 11.9 करीब आएगा, that is almost equal to 12, this is 11.7 और इसको जवाब सिंक्निफिकेट फिगर में करवट करेंगे, तो ये कितना होगा, 12, 12, अच्छा, सिंक्निफिकेट फिगर में को यहां जवरूत नहीं है, हमारा के यहां सराइट एरिया क्या गास, कि इससे ये कितना दूर है, 10, 10, अगर ये 11 को पार कर गया, हले 11.7 हो, 11.9 हो, ये 12, 10 को तो इसने पार कर लिया, तो ये नहां गिरेगा, इसकी छट पे गिरेगा, हमको आजसर इतना ही देना है, छट पे गिरेगा कि नहीं गिरेगा, तो हमने यहां तक बनाया, और यहां सक बनाती है, तो आप कैसे बनाएंगे, नमबर एक, इतने लंदे रूप से मच जाएगे, तो रिजन में पहले आपको बताया, पीपो बेस जोटा है, ठीक है, इसलिए छोड़े से जाएगे, दूसरा, उन्हों मेना हमसे अंसर नहीं पूछा है, उन्होंने सिफ ये बोला है, कि बिल्ली की छट में गिरेगा कि नह तो हमको ये निकालना है, पिजज़ है जाएग स्देडा, तो हम इतना सा बनाते हैं, और इसके बाद क्या इंज़ते हैं? चिक है, मै Mount東 आपका, जब क Tiffany कंण ओ, याar अंसर निकालते हैं, क्यों? हमने अपने 2 मेट पचा लिए, औरृओस समने टाइम बेस किया है, वो नहीं होता चाहिए, mathematics में आप time based कर रहे हो, जबकि answer किसका देना physics की question, ठीक है, तो यह थोड़ा सत्यान रखिए, time religion रेक्षिन कर दो, आज हमनों का topic है projectile on inclined plane, inclined plane क्या होता है, एक horizontal surface है, यह horizontal direction है, और इस पर कुछ angle बनाती हुई, यह दूसरी structure है, जैसे हम किसी पहाड पर जाते हैं, या ऐसे slope के ऊपर जाते हैं, यह inclined plane है, जिसका यहां से कुछ angle है, लेटस से इस angle ही तरफा, यहां से हमने इस projectile को जो किया, यहां से इस projectile को ऐसे जो किया, और यह ऐसा गया, और ऐसे गिरने लगा, बस यही तक गिर पाया, और यह यहां तक नहीं आए, तो इस plane पर यह projectile यहां जाके गिरा है, यहां से यहां तक अगर यह जाता, तो इसके range का formula हमारे पास है, two-side two-theta वाला, वो formula है, अब यह alpha angle बनाते हुए, इस surface पर इस projectile को हमने project किया, और यह angle है बीचा, बीचा angle से, तो हमसे पूछा जा रहा है कि इस plane पर इसका range कितना होगा, यह point है O और यह है P, यह वाला range हमको निकाल के देना है, O P, यह हमारा question है, हमको given क्या-क्या है, initial velocity कितनी है, Q, इस plane और horizontal कितना angle है, alpha, और plane से, यह जो velocity है, यह कितना angle बनाती है, बीचा, इस plane से, okay, यह हमारी टिमल quantities है, तो यह एक problem है, जिसको हम भूछा करेंगे, यह बड़ा special problem है, okay, इसके लिए हम क्या करते है, special technique भी लगाते है, और वो technique है, यह जो horizontal surface है, इसमें acceleration due to gravity इधर काम करता है, vertically, downward, यह horizontal और यह vertical, यह g की value इधर काम करती है, अब हमको मत्र हैं कि यहाँ पर अगर हमको velocity मालूम है, उससे time को multiply करेंगे, तो यह distance निकलेगा, और फिलहाल हमको यह distance नहीं चाहिए, हमको यहाँ तक का distance चाहिए, और यह point हम लोग नहीं जाते कहां पर हैं, तो इसके लिए हम एक दूजरी technique लागते हैं, technique वही है, सिर्फ हमारे numbers बदल जाएगे, किस तरह की technique से देखिए, इसमें यहाँ, से जहाँ से start लेता है, यह बाद है जो direction है, इस direction को हम x axis मान लेते हैं, Cartesian coordinate system ने हमने क्या बढ़ा रहा है, कि x, y और z, यह हम मान लेते हैं, जिस तरफ हम चाहिए मान सकते हैं, तो और हम इसको horizontal लेते हैं, यह ऐसे x, y, z, तो अभी हमने क्या किया, कि x, y को ऐसा लेते हैं, जैसा है, हमारी इच्छा है, 90-90 को हम नहीं change कर सकते, पर इसको ऐसे हम रोटेंट कर सकते, तो यह हमने x direction ले ली, अगर यह हमने x direction ले ली, तो y direction इसके normal होगी, यह y direction होगी, यह y direction होगी, अब देखिए, जब हमने उस प्रोटेक्टाई पर काम किया था, यह, तो यह जो y था, इसके हमने दो component बनाए थे, एक इस direction में और एक इस direction, this was, अगर यह angle theta है, तो यह कितना था, u sin theta और यह वाला u cos theta, u sin theta से हमने क्या निकाना था, यहाँ जाएगा और यहाँ वापिस आएगा, कितनी height इसने game की, तो answer है height zero game की, उस height से हमने इसका time का equation बनाया, पहला जो time का direction है, उसको यदि आप देखेंगे, तो इस तरीके से बनाया गया था, कि vertical displacement in y direction कितना होता है, zero, यही time बिकान नहीं का हम यहाँ तरीका बनाना चाहते हैं, लेकिन vertical displacement zero यहाँ नहीं है, यहां बनाया से यहाँ तक decision है, तो इसको लेते हैं so, अगर हम इसको लेते हैं x और इसको लेते है y तो बताईए, यहां से यहा तक y की direction में कितना displacement होा, तो आंसर है y की डिरेक्शन में 0, यहां से y इधर है, यहां से y 0 है, तो x-axis पर y हमेशा कितना होता है, 0 हर जगह पर, तो यहां भी y 0 है, यहां भी y 0 है, इसलिए displacement ऐसा हुआ, 0 तो हम भी formula यहां भी काम मिला सकते हैं, इसलिए हमने इस पूर एको ऐसा tilt कर दिया, ताकि वो formula time आई वाला, टेक्निक हम काम मिला सकते हैं, ओके, अब हमको acceleration चाहिए, acceleration को, यह इसको retard करेगा, यह, यह अगर g है, तो g का यह जो component है, यह angle alpha है, इस पर यह perpendicular है, और इस पर यह perpendicular है, तो यह angle alpha है, तो यह angle भी कितना होगा, अगर यह angle alpha है, यह g है, तो यह component कितना होगा, g cos alpha, और इसके perpendicular यह जो, इस direction में, यह component कितना होगा, g sin alpha, ठीक है, यह point clear, यह g sin alpha इदर काम करता है, अच्छा, तब इसके बाद, यहां से हमने इसको इदर देखा, g sin alpha, g sin alpha, g sin alpha, g sin beiden components करीए, एक इस डिरेक्शन में और दूसरा इस डिरेक्शन में यह अगर अगर बीटा है तो यू का इधर का कॉंपोनेंट कितना होगा और ये कॉंपोनेंट यू साइन बीटा यू कॉस बीटा तो हमने क्या क्या किया एक्स की डिरेक्शन में वेलासिटी य की डिरेक्शन में वेलासिटी एक्स की डिरेक्शन में हमारे एक्स की डिरेक्शन में एक्सिलरेशन य की डिरेक्शन में एक्सिलरेक्शन ये दिखा लिया ये हमारा पहला स्टेट अब हम equation बनाना शुरू करते हैं, तो देखिए, पहला equation, y की direction में displacement कितना हो रहा है? In direction of y, displacement is 0. हमने यह use किया, s is equal to ut plus half 80 square, इसको use किये, s कितना लिखना है? 0, u, y की direction में u कितना है? यहां से यहां का time लगा P, तो इसको हमने क्या लिखा? ut हो गया, acceleration क्या है? minus g, minus g cos alpha बीचे की तरफ, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? minus half g cos alpha और t का square अर उसके बाद इन में से, t को common निकाला, t को common निकाल के इदर लाए, 0 के साथ cancel हो गया, तो यहां क्या बिखा? 0 again, this is U sin beta minus half G cos alpha into T इसको इधर रहे है half G cos alpha into T this is equal to U sin beta T की वेल्य T is equal to ये इदर चड़ा जाएगा 2 U sin beta upon G cos alpha G cos alpha ये टाइम की वे दिवा दे इतने टाइम बिड ये जाकर strike करेगा यहां से देगा यहां तक के बास नहीं के आए y direction में हमने equation बनाया कि ये इधर से उपर गया और y zero करके यहां आ गया ये zero लेके हमको इस तरह से type का equation बिल गया अब हम निकालने है range का equation ये वारा range कैसे लिकालते हैं इसमें हमको क्या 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 बना इन x direction जो हमने x माना हैं उस x में इसकी डिरेक्शन x की डिरेक्शन में इसकी वेलासिटी कितनी है initial velocity u is equal to u cos β acceleration a is equal to u से opposite direction में g sin α so minus g sin α time कितना लग रहा है t ये t जिसके बराबर है ये 2u u sin β upon g cos α ये time होगा u, a, t और हमको लिकालना क्या है distance distance क्या होना है s ये हमें क्या a minus में होगा yes minus में होगा यहाँ पर u की direction किदर है right की left right acceleration की direction किला है left इसलिए ये कौम सा sign केरी करेगा s समझाया है ये time है okay so अब इसको set करते हैं s is equal to ut plus half a t square s अने निकालना है s is equal to ut D u cos beta into t a rण 2u sin beta upon g cos alpha ut minus half a a की value minus g sin alpha ut plus half a t का square a किसका square इसका square हमने क्या इतना जाएगा 4u square sin square लीटर अपून g square cos square alpha ठीक है तो यह इसके लिए आई है u यह इसके लिए आई है u यह वाली t plus half यह है a और यह रहा t square ut plus half a t square ठीक है So S is equal to अब इसको simplify करते हैं This is 2U square 2U square sin Veta cos Veta cos Veta sin Veta upon G cos Alpha minus 4U square this will be 2U square 8G cancer move here so this is upon g 2u square upon g and this is sin alpha sin square meter upon cos square alpha this is equal to 2u square upon g दोनों में आता है और का क्या आरा है cos alpha so we take it as 2u square upon g cos alpha यह साइन बीटा भी आया very good sin theta यह और sin theta यह 2u square sin theta this यह दोनों में common आगा अब common हने के बाद हम इसको निकालते हैं 2u square sin theta upon 2 cos alpha g cos alpha this is g g cos alpha okay यहाँ क्या बचा? cos alpha cos beta cos beta sin minus sin alpha minus sin alpha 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 इसके upon कुछ नहीं है? 1 और इसके upon क्या है? cos cos and yet this is equal to perfect for again cos alpha cos alpha cos alpha cos alpha cos beta cos beta minus sin alpha sin alpha sin beta cos alpha cos theta cos beta cos then cos square alpha, cos alpha, cos alpha. ये किसका नुमेशन है, इसको बेटा? cos A plus B. cos A plus B. So, this is cos alpha plus beta. cos alpha plus B. So, sin beta, cos alpha plus beta, upon G, cos square alpha. ये हमारा नुमेशन है, किसका? range S, S यानि की O P. तो, ये पुरण हुख करिये. So, this is our expression for range on the inclined plane. ये question हुख करिये. A ball of mass M is thrown vertically up. Another ball of mass 2M is thrown at an angle theta. ये vertically up नहें हैं, और दूसरा, at an angle theta. with the vertical, okay. बोथ अफ थे अफ थे अफ बरावर हैं, time of flight. What is ratio of flight, attend by both the balls? एक ball को हमने यहां से सीधा बेका, and ये उपर गया, और वहां से जाके नीचे गिल गया. तो ये कुछ height तक गया होगा, h1, और इसको time कितना लगा? टी. दूसरे ball को vertical से theta बनाते हुए, vertical से theta बनाते हुए, ये, हमने यहां से throw किया, theta angle से, तो ये ऐसा गया, और ऐसा गिल गया तरब, okay, इसकी velocity, के बारे में हमको नहीं बताएना गया है, इसकी velocity, रम ज्याना कुछ हो सकती है, इसकी height h2, okay, इसकी कुछ velocity होगी, ये velocity कितनी हो सकती है, इसकी जो velocity थी, इस velocity में भी, anything, that is u1, इसको u1 से फेका, h1 हाइट पे गया, नीचे गिरा, टाइम कितना लगा, ठीब, दूसरा बाला है, पीचा एकल से हमें पेका, वेलासिटी कुछ और बोसकती है, u2, ये किसी हाइट पे गया, h2, और फिर यहां से वापस गिरा, इसको time कितना लगा, तो यहाँ पर ये क्या दिया है, same time period, तो इसको भी time कितना लगा, t, दोनों का क्या चीज से है, time period, तो given क्या है, given, t is sink, निकाहना क्या है, to find, h1 upon h2, ये हमको दिये गया, what is the ratio of height, attempt by both the box, अब शुरू करते हैं, h1 upon h2 निकालना है, तो हम इसका h1 निकालते हैं, इसका निकालते हैं, लेकिन, velocity अलाइब दे, ये velocity भी हमको problem देगी, देखे, h1, height, इसकी कैसे निकाले जाएगी, ये वडिकर उपर गया, height निकालने का कोई तरीका आप तो मानूँ में, height निकालने का तरीका है, इसकी initial velocity है, u1, final velocity क्या हो जाती है, 0, acceleration कितना थाफ दाता है, minus g, तो distance, s कितना है, h1, तो v, a, s, और u, ये चार को मिलाता, कौन साइट कॉईशन बना, minus g, correct, so, for the first, for first call, हमको, h1 लेना है, s क्या लिए हमने, s is equal to, using s is equal to, v2 minus u2 upon 2a, is कौन यू लिए, s the value with me, h1, is equal to, final velocity, 0, minus initial velocity, u1, square, divided by, 2, acceleration कैसा है, minus g, the h1 कितना लेट लेट लेट, okay, this is, u1 square upon 2g, okay, अब, इसमे, h2 की value, projectile मे, maximum height का formula, बताईए, अब, इसमें अज़र वाले क्या, आज़र तुर? तो अब लेट, तो उससे क्या, तो वर्टिकल है क्या है, वर्टिकल है तुर वर्टिकल क्या क्या, लेटिकल, वर्टिकल, ये बिल्कुर टी, इस्टेंट है, कैसी होनी चाहिए? सेउस्टान होनी चाहिए लेकिन इनीशल डेलसिटी कब या ज्यादा हो मिटो नहीं टाइम चेंज हो जाएगा अगर इनीशल डेलास्टी कुछ कम ज्यादा हो गितो टाइम चेंज हो जाएगा लेकिन हमको तो given condition है कि time कैसा लगेगा, एक जैसा, अगर time एक जैसा है, तो initial velocity vertical direction में कैसी होगी, एक जैसी, अगर initial velocity vertical direction में एक जैसी है, time एक जैसा है, तो height की कैसी होगी, same, इसलिए argument से हमने निकाला, कि time is same, अब हम उसको mathematically proof करें, ओके, ये h1 आया, अब h2, h2 का formula, h2 का formula क्या बताना है, ये वादी velocity कितनी है, u2 cos theta, और ये वादी, u2 sin theta, इस velocity के साथ, हमने इसका formula बनाया, और ये कितना है ना बताएए, u2 cos theta upon 2g, formula आपना देखिए, ये है, कुछ formula में क्या है, sin theta, sin theta कब जब theta आपने किसका लिया, horizontal के साथ, तब formula बनाया था, लेकिन अभी theta एगा है, तो sin theta का क्या बन जाएगा, cos theta, इसलिए cos theta, कौंसी डलस्टी रेनी है, वंडिकल बनाया, ये आगया, patch 2, इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट इस क्रिया देखिए, ये समझ आगया आपको, तो फे, अब एखिए, अब एखिए, पेश्टी को हम निकाल सकते हो, पर इसमें U1 और U2, इसको यहां से यहां पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, इसका टाइम हम निकालते हैं, यहां से गया और यहां से बापस आया, तो इसका डिस्पेस्मेंट कितना हुआ, जी रो, ये इनिशन वेलासिटी, ये रहा इसका एक्सेलरेशन, ये रहा इसका डिस्पेस्मेंट और निकालना जा है, तो S is equal to UT plus half AD square, 0 is equal to U1 into T, U1T, UT plus half GT square, इससे हमने स्वार्ट गया, AT common निकला, common निकल के चैंसल हो गया, ये इदर चला जाएगा, और T की वेलिद पे आएगा, 2 U1 upon T, ये किस में आया? Vertical motion में? अब बताएगे, प्रोजेक्टाइल में, प्रोजेक्टाइल में T कितना होता है? प्रोजेक्टाइल में T, प्रोजेक्टाइल में T, प्रोजेक्टाइल की वेलिद प्रोजेक्स कॉछ कि वेलिद प्रोजेक्टाइल में U2 cos theta upon यह क्या है? अब देखिए हमारे given condition term, both have got same time. अगर दोनों का time same है, तो same time होने से हमको क्या मिदेगा? Same time. Same time होने से हमें मिदा 2U1 upon G is equal to 2U2 cos theta upon G. यह मिदा? इसमें G cancel, Q cancel. U1 की value कितनी है? U2 cos theta. ठीक है? ओके, यह पता लग गया. अब हमने निकालना क्या है? तो answer है हमने निकालना है, H1 upon H2. तो देखिए, H1 upon H2 is equal to, H1 upon H2 is equal to, रोनों का 2G, 2G cancel हो जाएडा. तो देखिए, so this will be U1 square upon? U2 square cos square theta. U1 की value कि यहां से रखते है? U1 is equal to U2 cos theta. यह क्या होगा? U2 square cos square upon U2 square cos square this is equal to 1 इस तरह से इसकी वेटिम बाद आएगी याने दोनों की राइट कैसे जाएगी सेंग सेंग अर्गुमेंट से हम लोग पहले इसको इसको डिस्कस कर चुके हैं यह चुंकि दोनों पर ताएगी जैसा है इसलिए उपर जाने की राइट तोनों की यह जैसे होनी चाहिए क्योंकि टाइम हमेशा वटकर मोशन पर डिपेंट करता है इस पे क्या चीज आपको इपॉर्टेंट लगती है सेंग रेंज हाँ अगर रेंज सेंग होता है तो एंगल में क्या रेंशन होता है अगर रेंज दो प्रोजेक्टाइट का रेंज सेंग होता है तो उनके एंगल में क्या रेंशन होता है एक प्रोजेक्टाइट है उस प्रोजेक्टाइट में दो ऐसे एंगल है जिसके लिए सेंग रेंज आता है तो थीटा और 90 बाइस थीटा है, तो दूसरे का 90 बाइस थीटा है, और एक का इनो ने क्या दिया है, एंगल अप्रोजेक्शन थीटा, तो T2 वाले का कितना होगा, 90 बाइस थीटा, okay. T1 and T2 विदा है, तो डाइस थीटा, तो पितना थाटा है? Time of flight का formula, अभी अभी आप्मे पताया का? Formula गोलिए, 2u sin theta upon G. Right. 2u sin theta upon G. ये पहले का time है, T1. दूसरे का time कितना होगा? T2. This is equal to, again, 2u sin 90 minus theta upon G. Rather, theta का रेंच और रेंच और रेंच और 90 minus theta का दोनु का time, T1 और T2 है, T1 and T2. Angle कैसे लेंग है? Same range वाले angle, ये same range वाले angle अपनी लेंगी. Okay, ये हमको दो equation लेंगी. और इसमें क्या चीज़ी involved है? R. Okay, क्या हमका दा सकते हैं? अच्छा, ठीक है, आते हैं उस पे, आर्वा formula क्या होगा है? Range. Range. Range is equal to? U square, 2 sin theta cos theta upon? T2. ये range का formula? Yes, sir. Okay, अब देखें, T1, T2 ये की? ये जो हमें प्रूफ करना है. इसका left-hand side क्या है? T1, T2, तो हम भी T1 or T2 multiply करें? T1 into T2 is equal to? 4u square. G square, and this is? 4u square. 4u square sin theta into cos theta. इसमें से, 2u square sin theta cos theta upon G. क्या चीज़ होती है? आप? बाकी सबको रहें दो, बाकी सब कौन? 2 upon G. तो यहां क्या बचा 2u sin theta past theta. 2u sin theta past theta क्या है? आप? तो यह हम को मिला T1 into T2 is equal to 2 upon G into R. जिसमें 2 constant है, Gb constant है. तो T1, T2 क्या हुआ? देरफो, T1 into T2 is proportional to R. यहां के समझें? यहां के समझें? ठीक है? तो चुकि इनोंने T1, T2 निकालने को बोला, इसलिए हमने एक T1 का equation बनाया, और एक T2 का equation बनाया, दोनों को multiply किया. अब दोनों को चुकि R की पाशा में बताना है, इसलिए R का equation हमने node किया. और इसमें यह value R की हुदी है, तो इस value के बत्ते में R रख दिया, तो हमको यह form दोना मिला, T1, T2 is equal to upon G R, फिर इस इस एक constant, अगर यह constant है, तो T1, T2 is directly proportional to R. यह बत्ते हैं? ठीक है? अब दूसरा, T1 upon T2. T1 upon T2. तो लोगो डिवाइब करतीजिये, देख रहा है आपको, यह sin 90 minus theta क्या? cross theta. और जब डिवाइब करो देतो, cancel, cancel. Yes, T1 upon T2. क्या वाल गया? 20. विगा है? तो यह हुदी में गोरुची देशिए.